हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। The base of an isosceles triangle measures 80 centimetre and its area is 360 square centimetre. Find the perimeter of the triangle. ठीक है, तो देखो मान लेते हैं कि हमारा यह triangle है, ठीक है, यह triangle है, इसका नेमिंग कर देते हैं ए बी सी, जो कि कौन सा triangle है, isosceles triangle. Isosceles triangle. Isosceles triangle क्या होता है, triangle के अगर कोई भी दो साइड अगर इक्वल हो तो उसे हम लोग कहते हैं isosceles triangle कहते हैं, ठीक है। और ये हमारा क्या है, बेस है, तो ये आपका बेस दिया है या 80 सेंटीमीटर दिया है। और मान लेते हैं जो equal side at means A C और ए बी एक दूसरे के इक्वल है, और ये भी ए है और ये भी ए है, और ये 80 सेंटीमीटर जो है इसे मान लेते हैं बेस है, बी है, ठीक है। तो देखो, और इसका एरिया भी दिया है, और इसका क्या फाइंड आउट करना है, perimeter फाइंड आउट करना है, इस triangle का perimeter फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देखो हम लोग जानते हैं isosceles triangle के एरिया का फॉर्मूला हम लोग को पता है, उसके हेल्प से हम लोग क्या फाइंड आउट कर लेंगे, ए के वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। Then उसके बाद perimeter हम लोग इजिली फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। तो एरिया देखो, area of the isosceles triangle, triangle A B C कितना दिया है, 360 दिया है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है B by four root under four A square minus B square equal to 360 होता है, ठीक है। तो देखो अब हम क्या करेंगे, वैल्यू को पुट करेंगे। बी का वैल्यू डेट मीन्स बेस कितना दिया, 80 दिया है, तो 80 by four into root under four A square, A के वैल्यू कितना दिया, ए का वैल्यू आपको नहीं दिया हुआ, तो four A square minus B, B कितना दिया, 80 दिया है, 80 का स्क्वायर इक्वल टू 360 हो गया, ठीक है। तो 4 से 80 कैंसिल हो जाए, कितना बार में कैंसिल होगा आपका, 20 बार में, ठीक है। तो ये आपका आ गया 20 into four A square minus eighty square equal to three sixty हो गया, ठीक है। देखो आप 20 को इस साइड ले जाओगे तो नीचे डिवाइड में होगा, इससे अच्छा आप यहां से भी कैंसिल कर सकते हो। तो देखो 0 से आपका 0 कट गया, 2 से आपका थर्टी, थर्टी सिक्स कितना बार में, 18 बार में कैंसिल हो गया। देखो अगर आप 20 को इधर ले जाओगे तो आपका डिवाइड के फॉर्म होगा, तो यहाँ पे भी कैंसिल कर सकते हो, इससे अच्छा आप यहीं से भी कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। अब आपका हो गया four A square minus eighty, eighty का स्क्वायर कितना होता है आपका, होता है 64 और डबल जीरो, ठीक है, 6400 इक्वल टू 18 हो गया, ठीक है। यह आपका कितना हो गया, 18 हो गया, 3600 था कि 360 था जी, देख लेते हैं, 360 था, ठीक है।
तो यहाँ देखो, यहाँ पे स्क्वायर रूट है, तो यहाँ स्क्वायर रूट है, तो स्क्वायर रूट को जब इक्वल इस साइड आएगा तो स्क्वायर आ जाएगा, डेट मीन्स 18 का स्क्वायर आ गया, फोर ए स्क्वायर। अब यहाँ आप देखो 18 का स्क्वायर कितना होता है, 324, और आपका 16 4 इधर माइनस में 6400, तो इधर आएगा तो प्लस में 6400, ठीक है। अब इसका आप देखो ऐड करो कितना आ रहा है, तो four two four plus three twelve six one seven आ गया, ठीक है। सिक्स देखो सिक्स वन सेवन हुआ, कितना हुआ देख लेते हैं, फोर और आपका टू फोर और थ्री, फोर और थ्री, यहाँ पे सेवन होगा जी। देखो कितना हुआ, फोर हुआ, टू हुआ, एंड देन ये आपका फोर प्लस थ्री सेवन और सिक्स हो गया, ठीक है। सिक्सटी सेवन ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। अब आप क्या करते हैं, और फोर से इसे कैंसिल करते हैं। देखो A square equal to six seven two four by four हो गया, ठीक है। तो फोर से इसे कैंसिल करते हैं तो देखो फोर वन जा फोर, ठीक है, फोर वन जा फोर कितना हुआ, टू आया, तो टू और सेवन ट्वेंटी सेवन, दैट मीन सत्ताईस है, सत्ताईस को तो आपका तो छह जगह चौबीस, सिक्स बार में, ठीक है, सिक्स होगा चौबीस और आपका कितना था ट्वेंटी सेवन, थ्री था, थ्री और टू थर्टी टू, आठ चौका बत्तीस, दैट मीन्स एट आपका आ जाएगा, ठीक है, और देन फोर आया तो वन बार में, ठीक है। तो आपका आया A square equal to sixteen eighteen eighty one आया, तो इधर स्क्वायर है तो इस साइड जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो सिक्सटीन एटी वन हो गया। तो सिक्सटीन एटी वन का स्क्वायर रूट क्या होता है आपका फोर्टी वन होता है, डेट मीन्स फोर्टी वन का स्क्वायर होता है सिक्सटीन एटी वन होता है, ठीक है। तो आपका कितना होगा फोर्टी वन, ए का वैल्यू आपका फोर्टी वन आ गया। तो अब आपको क्या निकालना है, perimeter निकालना है। perimeter, perimeter निकालने के लिए क्या होता है उसका perimeter मतलब होता है उस ट्रायंगल के सभी साइड के लेंथ को आप ऐड कर दो। डेट मीन्स देखो उसमें टू एक A plus A plus B है, that means two A plus B हो गया। तो आपका कितना हुआ टू, ए का वैल्यू कितना हुआ फोर्टी वन प्लस बी कितना है, बी जो आपका एटी है, तो आपका टू इंटू फोर टू ज़ा एट प्लस एटी कितना हुआ, तो आपका टू और एट एट सिक्सटीन हो गया। That means one sixteen centimetre में है कि मीटर में देख लेते हैं, सेंटीमीटर में, that means one sixty two centimetre आपका आंसर होगा। ओके, तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.